Hello students, welcome back to this channel. So आज की इस वीडियो में हम पढ़ेंगे पॉल्यूशन के बारे में। अच्छे से इसको डिटेल में पढ़ेंगे कि पॉल्यूशन होता क्या है और इसके कितने टाइप्स, इसके कितने काइंड्स हैं। सो, सबसे पहले हम इसके डेफिनेशन पढ़ते हैं कि पॉल्यूशन क्या है। Environmental pollution means pollution which is degrading the environment. Environmental pollution क्या होता है? जो कि हमारे एनवायरनमेंट को, हमारे वातावरण को डिग्रेड, हमारे वातावरण को ख़राब कर रहा है, उसको हम कहते हैं पॉल्यूशन। अगर मैं सिंपल लैंग्वेज में बोलूँ तो हमारी जो भी एनवायरनमेंट है उसके बीच में जो भी हार्मफुल चीज़ें ऐड ऑन हो जाती हैं जो कि हमारी हेल्थ के लिए, ह्यूमन हेल्थ, हमारे एनवायरनमेंट के लिए हार्मफुल होते हैं, उसको हम पॉल्यूशन बोल देते हैं। Pollution is increasing day by day. ये जो पॉल्यूशन है ये दिन बर दिन बढ़ते जा रहा है और इसकी वजह से ग्लोबल वार्मिंग भी क्या हो रही है, इंक्रीज़ हो रही है। एंड ग्लोबल वार्मिंग क्या होता है? ग्लोबल वार्मिंग हो गया जैसे सनलाइट जो भी हीट हमें आती है हमारी अर्थ तक, हमारे एनवायरनमेंट में एंटर करती है, तो कुछ हद तक तो हीट आना जो हमारी अर्थ जो है वो ट्रैप कर लेती है, वो ठीक है। बट जब एक्सेस में हीट जो है ट्रैप होना शुरू हो जाती है, और किसकी वजह से हो रही है? क्योंकि जो हम सी एफ सीज़ हमारे रेफ्री हमारे फ्रिज में यूज़ हो रही हैं, हम व्हीकल्स यूज़ कर रहे हैं, उसकी वजह से जो भी गैशियस निकलती हैं और वो जो गैशियस जो कि ग्लोबल वार्मिंग मतलब जो हीट आती है ना सनलाइट से, उसको ट्रैप, उसको पक जकड़ लेती हैं और बाहर नहीं जाने देती हैं, एनवायरनमेंट में आ जाती है वो हीट, उसको ट्रैप कर लेते हैं हीट को जो भी सनलाइट से आती है। अब जितनी ज़्यादा गैशियस रिलीज़ होगी उतनी ज़्यादा हीट जो है वो हमारी अर्थ पे आएगी। तो ये पूरा एक कंसेप्ट है बड़ा कि ग्लोबल वार्मिंग क्या है। बाकी मैंने इसके ऊपर भी वीडियो बनाई है, आपको अच्छे से इसके बारे में डिटेल में पढ़ना है तो मैं लिंक इसका डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, आप उस वीडियो को देख सकते हैं। सो पॉल्यूशन की वजह से क्या हो रहा है, हमारी ग्लोबल वार्मिंग जो है इंक्रीज़ हो रही है और ग्लोबल वार्मिंग का इंक्रीज़ होना हमारी ह्यूमन हेल्थ, हमारी अर्थ के लिए नुकसानदायक है। Due to environmental pollution there is an imbalance in nature. हमारे नेचर में भी इसकी वजह से इम्बैलेंस क्रिएट हो रहा है इस पॉल्यूशन की वजह से। So many birds, animal and plants are on the verge of extinction, extinction day by day. Extinction means ख़त्म हो जाना, ख़त्म हो रहे हैं दिन बर दिन। क्या बर्ड्स, एनिमल्स, प्लांट्स। अब पॉल्यूशन होगा तो जैसे मान लो वाटर पॉल्यूशन है, मतलब पानी में गंदगी, तो अगर बर्ड वो आ, पानी पिएगा तो उसकी हेल्थ के लिए ख़राब है, एनिमल के लिए ख़राब है, और ये भी तो सांस लेते हैं ना, तो एयर पॉल्यूशन की वजह से ये भी मतलब इनडायरेक्टली क्या हो रहा है, सबके लिए ये क्या है, नुकसानदायक है। एंड इसकी वजह से ये ख़त्म हो रहे हैं, एक्सटिंक्शन हो रहे हैं। तो पॉल्यूशन की वजह से हम बोल सकते हैं कि इनको आ, सारी जो लिविंग बींग्स हैं उनको क्या है, नुकसान है। और ये हमारी ही वजह से हो रहा है, जो कि ह्यूमन एक्टिविटीज़ जो करते हैं उनकी वजह से ही पॉल्यूशन हो रहा है और ये हमारे ही लिए नुकसानदायक है। अब काइंड्स ऑफ पॉल्यूशन, मेनली जो पॉल्यूशन है वो चार टाइप्स के होते हैं, आप देख सकते हैं।
There are mainly four kinds of pollution: air PollutionWater PollutionSoil Pollution और noise pollution. So one by one हम इनके बारे में पढ़ेंगे और जानेंगे कि ये कौन कौन से पॉल्यूशन क्या क्या होते हैं। सबसे पहले हम पढ़ते हैं एयर पॉल्यूशन के बारे में। What is air pollution? हमारी हवा में गंदगी आ जाना। अब air pollution is the presence of substance in the atmosphere. हमारे वातावरण में वो सब्सटेंसेस, वो चीज़ें प्रेजेंस उनकी जो कि हार्मफुल है हमारी हेल्थ के लिए। वो गंदी गैसेस जो कि हम जब लेते हैं सांस तो क्या होता है, हमारे अंदर जाती है और उसकी वजह से हमारी हेल्थ जो है वो इफ़ेक्ट होती है। एंड अदर लिविंग बींग्स, हमारे अलावा और भी जो भी लिविंग बींग्स हैं उनके लिए भी ये नुकसानदायक है और हमारे एंड और cause damage to to the climate और टू द मटीरियल्स। मतलब ये हमारे क्लाइमेट जो चेंज हो रहा है वो उस या क्लाइमेट को भी ये क्या कर रही है, डैमेज कर रही है हमारी एयर। ऑटोमेटिकली जो एयर के बीच में पॉल्यूशन हो रहा है, यानी कि एयर क्या हो रहा है, क्लाइमेट में भी चेंज आएगा, उसको भी इफेक्ट होगा। उसके बाद air pollution mainly cause by, किसकी वजह से एयर पॉल्यूशन हो रहा है, जो कि industries, smoke of industries, factories, motor cars, जो भी हम व्हीकल्स यूज़ करते हैं उसमें से भी धुआँ निकलता है, स्मोकिंग करते हैं उसमें से भी धुआँ निकलता है। देन बर्निंग वेस्ट, हम जो भी वेस्ट गार्बेज वगैरह जलाते हैं या कुछ भी जलाते हैं तो उसके में से भी धुआँ निकलता है और वो हमारी एयर के साथ ही मिक्स हो रहा है और एयर के बीच में जाके ये क्या आ रहा है, एयर को पॉल्यूट कर रहा है। So this is the air pollution. अब पढ़ते हैं next water pollution. Now water pollution क्या होता है? Water pollution is the chemical और biological change in quality of water mainly due to the presence of waste and harmful particles in water. अब वाटर के बीच में किसका, केमिकल्स का मिक्स हो जाना या जो भी उसके बीच में बायोलॉजिकल चेंज आ जाता है जो कि हमारे वाटर की क्वालिटी को कम कर देता है या उसको हार्मफुल कर ले करता है कि हम अगर उसको पिएंगे, ड्रिंकेबल पिएंगे तो हमारे लिए नुकसानदायक है, या जो भी हम उसकी यूज़ में लाएंगे वो हमारे लिए क्या है, नुकसानदायक है। हम क्या करते हैं, कोई भी कूड़ा वगैरह होता है हम गार्बेज अपना डंप कर देते हैं वाटर के बीच में, या फैक्ट्रीज जो होती हैं वो अपना गंदा पानी जो होता है वो रिवर्स के बीच में डंप कर देती हैं। जो आ, अब गांव में क्या करते हैं, जो काऊ वगैरह होती है उनको बीच में रिवर्स में या तालाब वगैरह में डाल देते हैं। उसके बाद और भी काफ़ी ज़्यादा जो भी ह्यूमन एक्टिविटीज़ हैं, हम नदी के किनारे पे कपड़े धोते हैं, धो धोते हैं कहीं कहीं लोग, तो उसकी वजह से क्या होता है, हमारा वाटर जो है वो पॉल्यूट होता है, जो कि अनफिट है हमारी पीने के लिए। The polluted water is not fit for drinking and is harmful to living beings. जो भी लिविंग बींग्स हैं उन सबके लिए ही पानी का गंदा होना क्या है, हार्मफुल है, animals, birds and human beings.
सो, ये था वाटर पॉल्यूशन। अब नेक्स्ट है हमारा सॉइल पॉल्यूशन। अब सॉइल के बीच में गंदगी आ जाना मतलब soil pollution. Contamination of soil with solid waste. हम क्या करते हैं, प्लास्टिक्स, पॉलीथिन, हम क्या कर, आ, मतलब हमारी सॉइल के साथ जाके जब मिक्स होता है तो सॉइल हमारी पॉल्यूट होती है। केमिकल्स मिक्स हो जाना, देन एक्सेस ऑफ फर्टिलाइज़र्स, ज़्यादा से जब हम फर्टिलाइज़र्स को यूज़ करते हैं, फार्मर्स यूज़ करते हैं या पेस्टिसाइड्स हम यूज़ करते हैं, तो उससे क्या होता है, हमारी जो सॉइल है उसकी उपजाऊ जो होता है, वो उपजाऊपन जो होता है वो कम हो जाता है और उसकी क्वालिटी में भी गिरावट देखने को मिलती है। सो ये था सॉइल पॉल्यूशन। उसके बाद है हमारा नॉइज़ पॉल्यूशन। अब नॉइज़ पॉल्यूशन क्या होता है? Noise pollution is unwanted और disturbing sound that can have harmful effect on human और लिविंग लाइफ। अब वो नॉइज़ जो कि अनवांटेड, जो हमें नहीं सुननी होती है बट हमें सुननी पड़ती है, जो भी शोर शराबा होता है और जो हमारी ईयर जो है वो सुनने, सुन नहीं सकता, डिस्टर्ब करता है हमें, उसको हम कहते हैं नॉइज़ पॉल्यूशन। जैसे शादियों में देर रात तक हम लाउड स्पीकर्स यूज़ करते हैं। उसके बाद क्रैक क्रैकर्स ब्लास्टिंग, दिवाली पे हम कितने सारे पटाखे वगैरह जलाते हैं तो उसकी वजह से क्या होती है, नॉइज़ होती है। उसके बाद कंस्ट्रक्शन एक्टिविटीज़, जहाँ भी काम लगा होता है वहाँ भी कंस्ट्रक्शन की जो भी शोर शराबा होता है वो आता है। सो, ये सारा जो भी अनवांटेड नॉइज़ है इसको हम कहते हैं नॉइज़ पॉल्यूशन। कुछ हद तक तो हमारे ईयर्स जो है वो बर्दाश्त कर लेते हैं, बट उससे ज़्यादा हमारे ईयर भी नुकसान, मतलब हमारे लिए, हमारी हेल्थ के लिए वो नुकसानदायक होती है। सो, इसको हम कहते हैं नॉइज़ पॉल्यूशन। ये तो थे हमारे चार काइंड्स के पॉल्यूशन जिनको हमने अच्छे से पढ़ा। अब देखते हैं कि इसको control, how to control pollution, या इसको रिड्यूस हम कैसे कर सकते हैं पॉल्यूशन को। अब हमने बढ़ाया है तो हमें इसको रिड्यूस भी तो हमें ही करना है। सो, कैसे करना है? Practising the three R concept. अब थ्री आर कंसेप्ट क्या है? रिड्यूस, रीयूज़, रिसाइकल। हमें चीज़ों को कम से कम यूज़ करना है, उनको रीयूज़, मतलब रीयूज़ क्या होता है, मतलब चीज़ों को दोबारा से यूज़ करना है जो पहले चीज़ यूज़ की है, ये नहीं कि उसको फेंक दो, अगर वो यूज़ करने लायक है तो उसको यूज़ करो, रीयूज़ करो। रिसाइकल, चीज़ों को रिसाइकलिंग करके करो, जैसे हम पेपर यूज़ करते हैं लिखने के लिए तो रिसाइकल्ड पेपर जो होते हैं वो भी हम यूज़ कर सकते हैं, तो उनको रिसाइकल करके हम फिर से यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद reduce the usage of vehicles, vehicles on road, क्योंकि व्हीकल्स से क्या होता है, धुआं छोड़ती हैं कार वगैरह, उसके बाद हॉर्न जो होता है उससे नॉइज़ पॉल्यूशन होता है, तो ये भी पॉल्यूशन को कंट्रीब्यूट करती हैं, तो इनको हमें अननेसेसरीली हमें नहीं यूज़ करना है, तो इनको हमने रिड्यूस, यूजेज इनकी रिड्यूस करनी है। उसके बाद है क्रिएटिंग अवेयरनेस अमंग सिटीजन्स। तो सबसे ज़रूरी बात, हमें लोगों को अवेयर करना है कि पॉल्यूशन, जहाँ भी लोग कुछ करते, अगर पॉल्यूट करते दिखाई दे रहे हैं, उनको रोकना है, एक अच्छे सिटीज़न के नाते उनको रोकना है, क्योंकि जो एजुकेटेड लोग हैं उनको ही ये चीज़ें अवेयर करनी है कि आ, इससे हमें ही नुकसान है। सो अवेयरनेस लोगों में पहुंचाना इज़ मच मोर इंपॉर्टेंट. उसके बाद है एनफोर्सिंग द लॉज. गवर्नमेंट हमारी लॉज और रेगुलेशंस uh, निकालती हैं, काफ़ी सारे निकाले भी हैं और और भी निकालेंगी, तो और ज़्यादा अच्छे से हमें ये लॉज वगैरह रेगुलेट करने चाहिए, लॉज रूल्स एंड रेगुलेशंस किसके ऊपर, एनवायरनमेंट के ऊपर, पॉल्यूशन के ऊपर, कि कैसे इनको कम किया जा सकता है, अवेयरनेस कैंपेन्स वगैरह लगाने चाहिए या जो भी है वो करना चाहिए। सो ये थे how to control pollution. So इस वीडियो में हमने अच्छे से जाना कि क्या होता है पॉल्यूशन और उसके बारे में जो भी आपकी राय हो आप उसको कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। और आपने दो क्वेश्चंस जो है कमेंट सेक्शन में देने हैं। फर्स्ट कि world environmental day environment day कब मनाया जाता है, और second national pollution prevention day हम कब मनाते हैं। तो ये दोनों आपने दोनों की डेट्स जो है वो हमें कमेंट सेक्शन में बतानी है। सो आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो it's humble request to you कि प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye and take care.